नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। तो दोस्तों, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के इस ऑनलाइन कोर्स सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे यहाँ पे उत्तराखंड के प्रमुख नृत्य के बारे में। दोस्तों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बनते हैं, तो इस दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पे मैं आपको, चाहे वो कुमाऊँ के हों चाहे वो गढ़वाल के हों, तो जितने भी नृत्य हैं कुमाऊँ और गढ़वाल में, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको एक एक करके बताने वाला हूँ। और यहाँ पे काफ़ी डिटेल्स हम यहाँ पे जानेंगे इन नृत्यों के बारे में। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, उत्तराखंड के प्रमुख नृत्य पढ़ने से पहले आपको ये जानना जरूरी होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में बनते हैं। तो या तो यहाँ से ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि कोई भी नृत्य दे दिया, ये कहाँ किया जाता है, या क्वेश्चन ये बनता है कि ये नृत्य कौन सी शैली का है, श्रृंगार शैली का है या आपका युद्ध शैली का नृत्य है, क्योंकि बहुत सारे नृत्य होते हैं उत्तराखंड में। तो वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो हम यहाँ पे इसको एक तो पहले गढ़वाल के प्रमुख नृत्य के बारे में जानेंगे और फिर इसी वीडियो में कुमाऊं के प्रमुख नृत्य के बारे में जानेंगे, और फिर कुछ ऐसे नृत्य भी हैं जो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों जगह होते हैं। अब देखो, यहाँ पे कई बार कन्फ्यूजन वाली बात ये होती है स्टूडेंट में कि जैसे हमने बोल दिया किसी को कि वो कुमाऊं का एक प्रमुख नृत्य है। अब ये जरूरी नहीं कि वो पूरे कुमाऊं, मतलब गढ़वाल के कुछ हिस्सों में जो कुमाऊं से सीमा रखते हैं जो, उनमें वो हो सकता है क्योंकि वो पड़ोस में हो गए कुमाऊं के। तो यहाँ पे आपको ये समझना है कि ये जरूरी नहीं है वो कुमाऊं में ही होता है, कुछ क्षेत्रों में वो गढ़वाल में भी हो सकता है, लेकिन प्रमुख नृत्य वो कहाँ का है, वो कुमाऊं का होगा। तो इस प्रकार के बहुत सारे नृत्य यहाँ पे हो सकते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। तो पहले बढ़ते हैं यहाँ पे गढ़वाल के प्रमुख नृत्यों की ओर। तो सबसे पहले जो आता है वो है आपका थड़िया नृत्य। दोस्तों, जो ये थड़िया नृत्य है ये कब होता है कि जब कोई लड़की उसकी शादी होती है और वो पहली बार जब वो मायके आती है, तो उसके जब वो मायके आती है तो उस टाइम जो नृत्य किया जाता है उसको कहा जाता है थड़िया नृत्य। यह नृत्य विवाहित लड़कियों के पहली बार मायके आने पर किया जाता है। तो ये डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि लड़कियों के पहली बार आने पर कौन सा नृत्य किया जाता है, तो वो है यहाँ पे थड़िया नृत्य। और थड़ का मतलब होता है, देखो थड़िया नृत्य होता है थड़ में, थड़ का मतलब होता है आंगन या चौक में। तो ये नृत्य कहाँ आयोजित किया जाता है, चौक या आंगन में ही ये नृत्य आयोजित किया जाता है। तो इसको कहा जाता है थड़िया नृत्य, यानी जो थड़ में आयोजित किया जाता है, यानी आंगन या चौक में। और ये कब किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका बसंत पंचमी से लेकर बिखोती विश्व तक। बसंत पंचमी ये आती है चैत बैसाख के टाइम में आती है, जो चैत बैसाख के महीने होते हैं, तो उस टाइम में नृत्य किया जाता है जब लड़की क्या होती है, पहली बार मायके आती है। और इस नृत्य में जो गीत गाए जाते हैं उन गीतों को कहा जाता है थड़िया गीत। तो आगे हम अगर संगीत वाला जो टॉपिक पढ़ाएंगे हम इसके बाद, तो उसमें हम उसे थड़िया गीत के बारे में आपको बताएंगे। तो यहाँ पे आप समझ भी सकते हो कि थड़िया गीत कहाँ गाए जाते हैं, जब थड़िया नृत्य किया जाता है।
दोस्तों यहाँ पे जो थड़िया नृत्य ये है श्रृंगार शैली का नृत्य। अब ये श्रृंगार शैली का नृत्य इसलिए है कि यहाँ पे देखो श्रृंगार रस तो आपने हिंदी में पढ़ा होगा, और श्रृंगार रस के जो स्थायी भाव होते हैं वो क्या होते हैं, रति या प्रेम। क्या होता है, रति और प्रेम। तो जहाँ पे प्रेम स्थायी भाव देखने को मिलता है वहाँ पे होता है श्रृंगार रस। तो यहाँ पे जो लड़कियाँ पहली बार मायके आ रही है उनको अपने मायके से क्या रहता है, प्रेम रहता है, और वो नृत्य करने लग जाती है। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या है, प्रेम के लिए मतलब स्थायी भाव यहाँ पे क्या है, प्रेम है। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या रस होगा, श्रृंगार रस, और ये तब नृत्य किस शैली का हो जाएगा, श्रृंगार शैली का ये नृत्य हो जाएगा। आप समझ गए होंगे आपकी थड़िया नृत्य को श्रृंगार शैली का नृत्य मैंने क्यों कहा। दोस्तों दूसरा नृत्य है यहाँ पे सरो नृत्य। तो सरो नृत्य यह एक युद्ध शैली का नृत्य है। युद्ध शैली पहले जमाने में जब युद्ध होते थे तो उस टाइम ये नृत्य किया जाता है जब युद्ध शुरू होता था, लेकिन अब ये नृत्य क्या होता है, शादी समारोह में आयोजित किया जाता है मनोरंजन के लिए। और इस नृत्य में यह एक युद्ध शैली का नृत्य है, तो इसलिए इस नृत्य में क्या होता है, जो इस नृत्य में भाग लेते हैं उनके पास ये जो नर्तक होते हैं, यानी जो इस नृत्य को करते हैं उनके पास तलवार और ढाल होते हैं। आपने देखा होगा, मैं आपको यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो इनके पास क्या है, ढाल और तलवार है यहाँ पे, और साथ साथ ये ढोल की ताल पर किया जाने वाला नृत्य है। अब देखो गढ़वाल में तो इसको सरो नृत्य कहा जाता है, और जो भोटिया जनजाति पाई जाती है उत्तराखंड में, भोटिया जनजाति में इसी नृत्य को कहा जाता है पूर्णा नृत्य, और कुमाऊं में इसी नृत्य को क्या कहा जाता है, वो कहा जाता है छोलिया नृत्य। तो तीन पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। सरो नृत्य एक युद्ध शैली का नृत्य है, जो यहाँ पे मतलब युद्ध शैली में तलवार ढाल है ना इनके पास, तो आप समझ सकते हो ये एक युद्ध शैली का नृत्य है। और ये गढ़वाल में इसको सरो नृत्य कहा जाता है, भोटिया जनजाति में इसको पूर्णा नृत्य कहा जाता है, जबकि इसी नृत्य को कुमाऊं में क्या कहा जाता है, छोलिया नृत्य के नाम से जाना जाता है। तो कई बार आ सकता है कि बताइए कि निम्न में से कौन सा युद्ध शैली का नृत्य है, तो ऑप्शन में चाहे सरो नृत्य आ गया, चाहे वो पूर्णा नृत्य आ गया, चाहे वो छोलिया नृत्य आ गया, ये तीनों यहाँ पे क्या हो गए, एक ही नृत्य है, लेकिन अलग अलग जगह इनको अलग अलग कहा जाता है, और ये तीनों क्या है यहाँ पे युद्ध शैली के नृत्य हैं। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे हारुल नृत्य। जो हारुल नृत्य है ये है जौनसारी जनजाति, उत्तराखंड में गढ़वाल में विशेषकर ये पाई जाती है जौनसार जनजाति, जौनपुर क्षेत्र देहरादून में ये जनजाति पाई जाती है। तो यह जौनसारी जनजाति का एक प्रमुख नृत्य है। और इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि इस नृत्य में रणसिंघा, रणसिंघा यहाँ पे आप देख सकते हो, रणसिंघा आपने देखा होगा गाँव में, रणसिंघा या रमतुल्ला विशेषकर ये पहले युद्ध के समय प्रयोग में लाया जाता था और अब ये शादी समारोह में भी प्रयोग में लाया जाता है, लेकिन धीरे धीरे भले इसका प्रयोग कम होने लग गया है, तो अभी भी कई जगह ये देखने को मिलता है। तो इस नृत्य में रणसिंघा यानी रमतुल्ला भी जिसको, जिसको कहा जाता है नामक वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से बजाया जाता है। तो हारोल नृत्य में जो अनिवार्य रूप से बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र वो कौन सा यहाँ पे, रणसिंघा। तो अभी मैं आगे वाद्य यंत्र की भी वीडियो लेके आऊँगा, तो उसमें आपको जितने भी वाद्य यंत्र हैं उत्तराखंड में वो सारी चीज़ें बताऊंगा। और जो हारोल नृत्य है यह है महाभारत की गाथा पर आधारित एक नृत्य है, ये भी आपको नोट कर सकते हैं इसको। उसके बाद आता है चौथा नृत्य है जो वो है तांदी नृत्य। तो ये भी गढ़वाल में जो जौनसार जनजाति पाई जाती है उन्हीं का एक प्रमुख नृत्य है यहाँ पे तांदी नृत्य। तो तांदी नृत्य और हारो नृत्य एक जौनसारी जनजाति का प्रमुख नृत्य है और अन्य हिस्सों में भी कई बार देखने को मिलता है नृत्य, लेकिन विशेषकर ये किसका नृत्य है यहाँ पे जौनसारी जनजाति का नृत्य है। पांचवा नृत्य यहाँ पे लांगवीर नृत्य। लांगवीर नृत्य जो विशेषकर होता है ये गढ़वाल के टिहरी और उत्तरकाशी क्षेत्रों में होता है। इसमें क्या होता है, विशेषकर पुरुष ही भाग लेते हैं, क्योंकि ये नृत्य किया जाता है डंडों पे, डंडों में संतुलन बना के, डंडे या बांस के। यहाँ पे आप दोस्तों यह नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाता है और इसमें पुरुष बांस के डंडे के शिखर पर संतुलन बनाते हैं। अब देखो यहाँ पे बांस के डंडे, लंबे लंबे डंडे होते हैं और लंबे लंबे डंडों को यहाँ पे क्या कहा जाता है, लांग भी कहा जाता है। कई जगह गढ़वाल के कुछ हिस्सों में लंबी लंबी जो क्या होते हैं, लंबे लंबे पेड़ हो जाते हैं या लंबे लंबे डंडे होते हैं, उनको कहा जाता है लांग। तो लांग के ऊपर जो नृत्य किया जा रहा है, यानी लंबे डंडों के ऊपर जो नृत्य किया जा रहा है, उसको क्या कहा गया यहाँ पे, लांगवीर नृत्य या लंगवीर नृत्य। चौफला नृत्य जो एक श्रृंगार प्रधान नृत्य है और ये समूह में गोले में घूमकर किया जाता है स्त्री और पुरुषों के माध्यम से। तो या तो स्त्री पुरुष इसको अलग अलग करते हैं या तो टोली बनाकर गोले में घूमते हुए इस नृत्य को करते हैं। तो चौफला नृत्य, और इसमें कौन से गीत गाए जाते हैं, तो वो गाए जाते हैं चौफला गीत। मतलब जो इस नृत्य में गीत गाए जाते हैं उनको कहा जाता है यहाँ पे चौफला गीत। इसमें आपको एक विशेष ध्यान ये रखना है कि ये नृत्य जिसमें किसी भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता। अब इसमें वाद्य यंत्र का जब प्रयोग नहीं होता तो ये नृत्य कैसे किया जाता है, ये सवाल आपके मन में उठना चाहिए। तो इसमें क्या होता है, ताली बजाकर, पैरों की थाप हो गया, झांझ की झंकार हो गया, कंगन और पाजेब की जो ध्वनियाँ होती है, तो ये सारी इसमें इन सारों को मिला के ये नृत्य किया जाता है। यहाँ पे क्या होती है, मतलब एक नाद उत्पन्न हो जाता है, इनसे एक वाद्य उत्पन्न हो जाता है, तो इसलिए इस नृत्य में आपका वाद्य यंत्रों की जरूरत ही नहीं पड़ती है। तो कुल मिला के बिना वाद्य यंत्र प्रयोग करके कौन सा नृत्य यहाँ पे किया जाता है, तो वो किया जाता है यहाँ पे चौफला नृत्य। चौफला नृत्य में सामूहिक रूप से चौफला गीत गाए जाते हैं। और जो चौफला नृत्य है इसकी तुलना किससे की जाती है, बिहू। बिहू का है असम का बिहू नृत्य हो गया और गुजरात का गरबा नृत्य हो, हो गया, तो उस श्रेणी का नृत्य इसको माना जाता है। सातवां जो नृत्य है वो है झुमेलो नृत्य। तो झुमेलो नृत्य ये भी गढ़वाल का प्रमुख नृत्य है और ये नृत्य किया जाता है नवविवाहित महिलाओं द्वारा मायके आने पर। तो देखो पहली बार मायके आने पर जो नृत्य किया जाता है उसको कहा जाता है थड़िया नृत्य, और ये दूसरा नृत्य है झुमेलो नृत्य। और ये कब किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका बसंत पंचमी से लेकर विषुवत संक्रांति तक है। सेम उसी की तरह है थड़िया नृत्य की तरह, लेकिन थड़िया नृत्य किसको कहा जाता है, जब पहली बार मायके आती है लड़कियां, और उसके बाद ये है झुमेलो नृत्य, ये भी जब मायके आती है नवविवाहित महिलाएं तो उसको कहा जाता है, जो नृत्य करती है तो उसको कहा जाता है यहाँ पे झुमेलो नृत्य। तो झुमेलो नृत्य ये भी एक क्या है, श्रृंगार प्रधान नृत्य है। मतलब जो भी जिसमें भी प्रेम भाव आपको देखने को मिल रहा है, चाहे वो पति के लिए प्रेम, चाहे वो मायके के लिए प्रेम, क्योंकि प्रेम क्या है, स्थायी भाव किसका है, श्रृंगार रस का है। तो इसमें आपको श्रृंगार प्रधान गीत ये देखने को मिलेंगे बहुत सारे इसमें उत्तराखंड में।
उसके बाद जो आठवां जो नृत्य है वो है चांचरी नृत्य। तो चांचरी नृत्य और चांचरी गीत भी होता है। तो चांचरी नृत्य में गाए जाने वाले गीत कौन है, उनको कहा जाता है चांचरी गीत। ये भी आपको नोट करना है। तो यह एक श्रृंगार प्रधान नृत्य है जो महिलाओं व पुरुषों द्वारा किया जाता है। तो ये भी एक श्रृंगार प्रधान नृत्य है। यह नृत्य हुड़की वाद बजाकर किया जाता है। इसमें हुड़की अभी वाद्य यंत्रों में आपको बताऊंगा कि हुड़की किसे कहा जाता है। तो गढ़वाल का एक प्रमुख वाद्य यंत्र है हुड़की। तो हुड़की बजाकर चांचरी नृत्य यहाँ पे किया जाता है। और कुमाऊं में इसी नृत्य को क्या कहा जाता है, झोड़ा नृत्य कहा जाता है। तो देखो नृत्य सेम है लेकिन भाषाएं थोड़ी अलग अलग हो गई, बोलियां गढ़वाली कुमाऊनी, तो इसलिए यहाँ पे वहाँ उसको अलग कहा जाएगा, यहाँ इसको अलग कहा जाएगा। तो गढ़वाल में हो गया चांचरी नृत्य और कुमाऊं में इसी नृत्य को क्या कहा जाता है, झोड़ा नृत्य कहा जाता है। तो चांचरी नृत्य में गाए जाने वाला गीत कौन है, वो है आपके चांचरी गीत। तो ये सारी चीज़ आपको क्या करनी है, यहाँ पे नोट कर देनी है। उसके बाद आता है नवा है छोपति नृत्य। तो छोपति नृत्य ये कहाँ किया जाता है, विशेषकर रवाई जौनपुर क्षेत्र में। भले ही गढ़वाल के अन्य हिस्सों में भी ये किया जाता है, लेकिन विशेषकर ये कहाँ किया जाता है छोपति नृत्य, रवाई जौनपुर क्षेत्र में ये किया जाता है। और ये एक श्रृंगार शैली का क्या है यहाँ पे नृत्य है। और छोपति नृत्य में जो गीत गाए जाते हैं उन गीतों को क्या कहा जाता है, छोपति गीत कहा जाता है। तो संगीत है, जो जो गीत हैं वो उसी नृत्य से संबंधित है, तो उनका नाम भी क्या है वैसे ही देखने को आपको मिलेगा। दसवां है यहाँ पे घुघुती नृत्य। तो गढ़वाल में जो छोटे बच्चे होते हैं, छोटे बालक या बालिकाओं द्वारा मनोरंजन हेतु क्या किया जाता है, एक नृत्य किया जाता है, तो इसको कहा जाता है यहाँ पे घुघुती नृत्य। तो आ सकता है कि गढ़वाल में मनोरंजन हेतु बालक का बालकों या बालिकाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है, तो वो है यहाँ पे घुघुती नृत्य। उसके बाद आगे यहाँ पे भैला नृत्य। तो भैला आपने सुना होगा बगवाल में जलाया जाता है गढ़वाल में, तो भैला भैला जलाया जाता है, ये चीड़ का होता है, तो उसको कहा जाता है भैला नृत्य। तो यह दीपावली यानी बगवाल बोलते हैं जिसको, के अवसर पर किया जाने वाला एक नृत्य है। और यह नृत्य दीपावली के दिन चीड़ का भैला जलाकर किया जाता है। तो ये विशेषकर यह गढ़वाल में ही प्रसिद्ध है आपका भैला नृत्य। बारह नृत्य यहाँ पे रणभूत नृत्य। अब देखो रण का मतलब होता है रणभूमि, रणभूमि या युद्धभूमि। तो पहले क्या होता है, बहुत सारे युद्ध होते थे, चाहे वो गढ़वाल हो, चाहे वो कुमाऊं हो, चाहे कोई भी क्षेत्र हो। तो बहुत सारे युद्ध में जब क्या होते हैं सैनिक मरते थे, तो वो सैनिक उनकी आत्माएं कहीं की मतलब ऐसा माना जाता है कि उनकी आत्माएं भटकती थी और फिर वो क्या करते, किसी पर अवतरित होते थे। तो उनकी आत्माओं को शांत करने के लिए कौन सा नृत्य किया जाता है यहाँ पे, रणभूत नृत्य। तो रणभूमि या युद्ध भूमि में वीरगति प्राप्त करने वाले व्यक्तियों को देवता के समान यहाँ पे पूजा जाता है। तो उनको देवता के उनको देवता माना जाता है, तो देवता के समान उनको आज भी पूजा जाता है। तो उनकी आत्माओं की शांति हेतु यह नृत्य आयोजित किया जाता है। और इस नृत्य को देवता घिराना, देवता घिराना या हमारे गढ़वाल में ऐसे बोलते हैं कि देवता गढ़ाना, देवता घिराना हो गया, मतलब देवताओं को बुलाना, तो इनको क्या कहा जाता है, देवता घिराना या रणभूत नृत्य कहा जाता है। रण का मतलब आप समझ गए होंगे युद्ध भूमि। तो युद्ध भूमि में जो सैनिक वीरगति को प्राप्त हो गए हैं उनकी आत्माओं को शांत, उनकी आत्माओं के शांति के लिए किया जाने वाला जो नृत्य है वो है यहाँ पे रणभूत नृत्य। उसके बाद यहाँ पे तेरहवां है पांडव नृत्य। तो पांडव नृत्य ये तो आपने गढ़वाल में जो, क्योंकि गढ़वाल से ही पांडव कहाँ गए थे, केदारनाथ से होकर गए थे पांडव आगे, हिमालय यात्रा, तो इसलिए यहाँ पे पांडवों का एक विशेष स्थान है गढ़वाल में। तो गढ़वाल में पांडव नृत्य किया जाता है और ये क्या है, गढ़वाल में महाभारत पर आधारित यह एक धार्मिक नृत्य है, ये आपको नोट करना है। तो ये तो हो गए लगभग गढ़वाल के सभी महत्वपूर्ण नृत्य जो मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं यहाँ पे कुमाऊं के प्रमुख नृत्यों की। तो सबसे पहले जो कुमाऊं में प्रमुख नृत्य आता है वो है आपका छोलिया नृत्य। छोलिया नृत्य यह एक युद्ध शैली का नृत्य है जिसको हमने यहाँ पे क्या कहा था, गढ़वाल में सरो नृत्य भी कहा था। तो इसको मैंने आपको पहले भी बता दिया था। तो सरो नृत्य, और यहाँ पे भोटिया जनजाति में इसको क्या कहा जाता है, आपका पौना नृत्य इसको कहा जाता है। तो कुमाऊं का छोलिया नृत्य हो गया, गढ़वाल का सरो नृत्य हो गया, भोटिया जनजाति का पौना नृत्य हो गया, ये तीनों क्या है यहाँ पे युद्ध शैली के नृत्य हैं जो कि ढाल और तलवार पकड़ के किए जाते हैं और शादी समारोह में मनोरंजन हेतु ये नृत्य अब किए जाते हैं। उसके बाद है यहाँ पे भगनोल नृत्य। भगनोल नृत्य, इसमें भगनोल गीत गाए जाते हैं। अभी मैं जब संगीत वाली यानी जो लोकगीत है उत्तराखंड के, उसमें मैं इसके बाद वीडियो लेके आऊँगा। उसमें जितने भी लोकगीत हैं गढ़वाल के, वो सारी चीज़ें मैं गढ़वाल और कुमाऊं के यानी उत्तराखंड के जो लोकगीत है उस वीडियो में आपको उसमें समझाऊंगा। तो भगनोल जो नृत्य है यह नृत्य विशेषकर मेलों में किया जाता है और यह नृत्य हुड़का और नगाड़ा वाद्य यंत्र पर किया जाता है। तो इसमें जो प्रयोग होने वाले वाद्य यंत्र हैं वो कौन से हैं, हुड़का और नगाड़ा। तो विशेषकर आपने उत्तरायणी मेली में मेला में देखा होगा, वहाँ पे भगनोल नृत्य किए जाते हैं। तो जो भी विशेषकर मेले होते हैं कुमाऊं में, क्योंकि ये एक कुमाऊं का प्रसिद्ध नृत्य है। उसके बाद जो तीसरा नृत्य है यहाँ पे वो है आपका झोड़ा नृत्य। तो झोड़ा नृत्य, यह नृत्य वृत्ताकार घेरे में, मतलब गोल घेरे में, वृत्ताकार घेरे में घूमते हुए यहाँ पे एक दूसरे के कंधों पर हाथ रखकर किया जाने वाला जो नृत्य है वो उसको कहा जाता है यहाँ पे झोड़ा नृत्य। तो यहाँ पे मुख्य गायक जो होता है वृत्त के बीच हुड़की बजाता है। तो कुल मिलाकर ये नृत्य किस में जो वाद्य यंत्र यूज होता है यानी प्रयोग में लाया जाता है वो है हुड़की नृत्य। तो बीच गोले में यहाँ पे हुड़की वादक होगा और इसके चारों ओर क्या करेंगे, स्त्री पुरुष हाथों मतलब कंधे में कंधा डाल के हाथों में हाथ लिए क्या करेंगे, गोल घेरे में घूमते हुए यहाँ पर नृत्य करेंगे। तो इसको कहा जाता है झोड़ा नृत्य। और इसमें जो गाए जाने वाले संगीत हैं वो कौन है, झोड़ा नृत्य, यानी झोड़ा नृत्य में गाए जाने वाले गीत कौन है, झोड़ा गीत है। तो यहाँ पे गीत होगा, ठीक है, ये आपको नोट करना है। और गढ़वाल में इसी नृत्य को क्या कहा जाता है, तो चांचरी नृत्य इसी नृत्य को कहा जाता है गढ़वाल में। तो गढ़वाल का चांचरी नृत्य हो गया और कुमाऊं का हो गया ये झोड़ा नृत्य। उसके बाद जो चौथा नृत्य आता है वो है ढुसका नृत्य। कौन सा नृत्य यहाँ पे ये है ढुसका नृत्य। और यह नृत्य कुमाऊं के मुनस्यारी क्षेत्र में जो पिथौरागढ़ में आता है, तो विशेषकर ये वहीं किया जाता है, मुनस्यारी पिथौरागढ़ में किया जाता है ढुसका नृत्य। और जोहार घाटी में, जोहार घाटी आपको पता है वो प्रसिद्ध है, यहाँ पे जो नृत्य होते हैं उत्तराखंड में उसके लिए प्रसिद्ध है यहाँ पे जोहार घाटी क्षेत्र। तो जोहार घाटी में और मुनस्यारी पिथौरागढ़ में किया जाता है यहाँ पे ढुसका नृत्य। और यह नृत्य किस श्रेणी के अंतर्गत आता है, जो चांचरी नृत्य हो गया या जो झोड़ा नृत्य हो गया, उन्हीं शैली का नृत्य है यहाँ पे ये ढुसका नृत्य। अब देखो बहुत सारे नृत्य ऐसे ही मतलब आपस में देखने में उन, उनमें क्या होगी, समानताएं मिलेंगी, लेकिन ये है ना कि वहाँ पे बोलियों के आधार पर थोड़ी अलग अलग भाषाएं हो गई, तो उस कारण उनके जो नाम पड़ गए वो अलग अलग पड़ गए हैं। तो ढुसका नृत्य भी किसी श्रेणी, किस श्रेणी का नृत्य है, चांचरी और झोड़ा नृत्य का।
पांचवा यहाँ पे मुखौटा नृत्य। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यह है मुखौटे पहने यहाँ पे जो यहाँ पे अभिनय करता है, तो इसको कहा जाता है मुखौटा नृत्य। ये क्या करते हैं, मुंह में क्या पहन देते हैं, एक मुखौटा पहन देते हैं और फिर नृत्य करते हैं, तो इसको कहा जाता है कुमाऊं क्षेत्र में मुखौटा नृत्य। तो कुमाऊं के पिथौरागढ़ में सौर घाटी आपने सुना होगा, तो विशेषकर सौर घाटी में जो हिल्ज यात्रा, हिल्ज यात्रा, तो कई बार एग्जाम में यही पूछा जाता है कि हिल्ज यात्रा कहाँ आयोजित की जाती है, तो पिथौरागढ़ के सौर घाटी क्षेत्र में हिल्ज यात्रा यानी पिथौरागढ़ में आयोजित होती है। तो वहाँ पे किया जाता है आपका मुखौटा नृत्य। और इसमें लखिया भूत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो लखिया भूत का अभिनय आकर्षक का मुख्य केंद्र होता है, तो लखिया भूत एग्जाम में आ सकता है, तो ये आपको नोट करना है। ये है हिल्ज यात्रा का एक प्रमुख अभिनय और आकर्षक यानी मुख्य केंद्र होता है ये आकर्षण का, तो वो है यहाँ पे लखिया भूत, और इसी हिल्ज यात्रा में किया जाता है आपका मुखौटा नृत्य। उसके बाद आता है छठा हिरन चित्तल। तो ये भी एक प्रकार का मुखौटा नृत्य है और इसमें हिरन का मुखौटा पहनता है, एक रंग बिरंगे वस्त्र पहन के हिरन का मुखौटा पहना जाता है और फिर वहाँ पे नृत्य किया जाता है। तो कुमाऊं की अस्कोट पट्टी में आंठू पर्व के दौरान हिरन चित्तल नामक मुखौटा नृत्य यहाँ पे आयोजित किया जाता है, ये भी कुमाऊं में ही आयोजित किया जाता है। सातवां यहाँ पे दनियाला नृत्य और आठवां है चंफुली नृत्य। तो जो दनियाला नृत्य और चंफुली नृत्य है ये कुमाऊं के जोहार घाटी के क्या है, एक प्रमुख नृत्य है। दनियाला नृत्य कैसे किया जाता है, ये किया जाता है हाथों में डंडे लेके, तो डंडे से आपको लगाना है दनियाला, तो डंडे लेके जो नृत्य किया जाता है जोहार घाटी में, इसको कहा जाता है दलिया दनियाला नृत्य या दंगडियाल नृत्य भी कहाँ कहीं कहीं इसको कहा जाता है, दंगडियाल नृत्य, ठीक है, दनियाला नृत्य या दंगडियाल नृत्य। और उसका जो चंफुली नृत्य है ये जोहार घाटी में किया जाने वाला एक श्रृंगार प्रदान क्या है नृत्य है, जिसमें पुरुष स्त्री गोल घेरे में, इसमें भी क्या करती है, पुरुष स्त्री क्या करती है, गोल घेरे में घूमती है। और ये एक जैसे चांचरी नृत्य होता है ना, सेम वैसे ही ये नृत्य है, लेकिन जोहार घाटी में इसको क्या कहा जाता है आपका चंफुली नृत्य कहा जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। चांचरी नृत्य मतलब काफ़ी नृत्य ऐसे हैं जो आपस में एक दूसरे से संबंधित हैं। उसके बाद कुछ अन्य नृत्य हैं जो गढ़वाल और कुमाऊं में समान रूप से यहाँ पे क्या है, प्रचलित हैं। तो उसमें आता है जागर नृत्य सबसे पहले। तो जागर नृत्य के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे, जागर तो आप सुनते ही होंगे गढ़वाली भाषाओं में भी, कुमाऊनी भाषाओं में भी। तो यह नृत्य गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र का एक प्रमुख नृत्य है और इसमें क्या होता है, देवी देवताओं पर यह नृत्य आधारित है। वो आपने सुना होगा नारद का जागर या किसी अन्य भैरव का जागर, तो बहुत सारे देवताओं के आपने जागर सुने होंगे। तो कुल मिला के जो जागर होते हैं वो देवी देवताओं से संबंधित होते हैं और देवी देवताओं पर आधारित ये नृत्य होते हैं। और नृत्य के जो प्रमुख पात्र होते हैं वो कौन कौन होते हैं, एक तो होता है जागरिया, जिसको जगरिया भी बोलते हैं, जगरिया जो जागर गीतों का ज्ञाता होता है। अब आजकल तो ये देखने को कम मिलते हैं, लेकिन पहले बहुत देखने को मिलते हैं, तो आजकल तो जगरिया भी देखने को बहुत कम मिलते हैं। तो जगरिया किसको कहा जाता है यहाँ पे, जो जागर गीतों का ज्ञाता होता है। उसका दूसरा आता है ओजी, जो क्या करता है, हुड़का या हुड़की या थाली वादक होता है। कई जगह आपने देखा होगा जगरिया भी क्या बजाता देता है, थाली बजा बजा देता है, लेकिन यहाँ पे विशेषकर जगरिया का काम क्या है, जागर गीतों का ज्ञाता यानी जागर गीतों को गाने वाला। और उसके बाद जो ओजी है वो थाली को बजाने वाला या हुड़की या हुड़का को बजाने वाला। और तीसरा होता है पसवा। पसवा जिसमें क्या है, जिस देवता का जागर गाया जा रहा है, यानी जिस देवता के लिए जागर गाया जा रहा है उस देवता का अवतरण जिसमें होगा, वो नहीं ऐसा बोलते हैं ना कि उस देवता का अवतरण हो गया उसमें, तो उसको कहा जाता है यहाँ पे पसवा। इसमें देवी देवताएं क्या होती हैं, अवतरित होती हैं। तो ये तो हो गया यहाँ पे जागर नृत्य जो कुमाऊं और गढ़वाल का एक प्रसिद्ध नृत्य है। और जो दूसरा यहाँ पे वो है पवाड़ा नृत्य या भड़ो नृत्य। तो पहले जो कोई विशेष योद्धा या विशेष वीर पुरुष या विशेष भड़, उसको भड़ भी कहा जाता है गढ़वाली भाषा में और कुमाऊनी भाषा में भी शायद भड़ी कहा जाता होगा, तो उनके लिए जो गाए जाने वाले गीत हैं तो उनको कहा जाता है पवाड़ा नृत्य या भड़ो नृत्य। और विशेष ऐतिहासिक वीरों, यहाँ पर मैंने लिखा भी है, जो विशेष ऐतिहासिक वीरों की गाथाएं होती हैं उनको कहा जाता है पवाड़ा नृत्य या भड़ो नृत्य। आपने कुमाऊं में देखा होगा कत्यूरियों के पवाड़े, तो कत्यूरियों के पवाड़े में उनकी वीर गाथाएं देखने को मिलती है, तो उस उनके इतिहास के बारे में भी पता चलता है। तो इतिहास के एक प्रमुख स्रोत भी है उत्तराखंड में ये पवाड़े नृत्य, यानी जो पवाड़े गाए जाते हैं और भड़ों के नृत्य, भड़ों के नृत्य में जो पवाड़े गाए जाते हैं, तो इसलिए इनको पवाड़े नृत्य भी कहा जाता है। तो इतिहास के एक प्रमुख स्रोत भी है और इन्हीं से हमें पता चलता है कि कत्यूरी वंश की जो प्रमुख गाथाएं थी उन इन पवाड़ों में गाई जाती हैं, तो किस प्रकार से उनका वहाँ पे राजनीति रही होगी कत्यूरियों की, सारी चीज़ें हमें इन्हीं यहाँ पे मतलब ये भी एक प्रमुख यहाँ पे क्या है स्रोत हैं। तो पवाड़े नृत्य हो गया, जागर नृत्य हो गया, ये एक प्रमुख नृत्य है जो कि गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्रों में प्रसिद्ध हैं। तो दोस्तों ये हो गया आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया यहाँ पे उत्तराखंड में यानी गढ़वाल और कुमाऊं में कौन कौन से प्रसिद्ध नृत्य हैं। और इसके बाद यानी जो कल वीडियो आएगी वो आएगी लोकगीत पे, यानी गढ़वाल और कुमाऊं में कौन कौन से प्रमुख लोकगीत हैं। कुछ लोकगीतों के बारे में आपको यहीं पता चल गया जो कि क्या है नृत्यों से ही संबंधित है, लेकिन कुछ अलग लोकगीत भी होते हैं। और कल की वीडियो में हम क्या करेंगे, वाद्य यंत्रों पर भी वीडियो लेके आएंगे। तो कल की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे एक लोकगीत हो गया, क्या हो गया, एक लोकगीत पे अब कल वीडियो आएगी और एक आएगी आपकी वाद्य यंत्रों पे। तो यहाँ से काफ़ी मतलब एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, यहाँ से भी बन सकते हैं या नृत्य से बनेगा। तो इन दो टॉपिकों से कोई ना कोई क्वेश्चन टपकता ही टपकता है एग्जाम में। तो बहुत ही अच्छे से आपको मतलब बिल्कुल सिंपल ये टॉपिक है, बस आपको क्या है समझना है और थोड़ा याद करना है कि कौन कौन से नृत्य हैं और कौन कौन से क्या है यहाँ पे वाद्य यंत्र और लोकगीत हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आप अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा और अच्छे से आप अपनी तैयारी करेंगे, अच्छे से नोट्स बना रहे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपने राय जरूर दिया करें कि वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।